Facebook page new update in 2021। So आज की वीडियो में यहाँ पर मैं Facebook Page के रिलेटेड टॉपिक कवर करने वाला हूँ। 2021 में Facebook ने यहाँ पर एक नया Facebook का पेज लॉन्च किया है। इतने टाइम से हम Facebook का ओल्ड वाला पेज यूज़ करते थे जिसमें हमें कुछ लिमिटेड ही ऑप्शंस देखने को मिलते थे और कई सारे जो Facebook का जो ओल्ड क्लासिक पेज में कुछ ऐसे फीचर्स है जो हमें यूज़ करने में प्रॉब्लम होता था या तो कुछ ऑप्शन फाइंड आउट करने में प्रॉब्लम होता था, वो सारा का सारा अभी इस Facebook के नए पेज में आपको वो प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा। Facebook के इस नए पेज में आपको कई सारे ऐसे new features, new buttons add देखने को मिलेंगे जिससे कि आपको यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस और जो इंटरेस्ट है वो आपका बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर अगर आपको चेक it out करना है कि आपको अपने ओल्ड क्लासिक से Facebook के इस न्यू पेज में किस तरीके से स्विच होना है, तो इसके रिलेटेड मैंने ऑलरेडी टॉपिक कवर किया है। तो यहाँ पर मैं एक बात ऐड करना चाहता हूँ, अगर आप अपने Facebook को या अपने किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट्स को अगर आप यूज़ करना चाहते हैं प्रॉपरली सिक्योर वे से, तो गूगल क्रोम ब्राउज़र एकदम बेस्ट ऑप्शन है। किसी भी अदर ओपेरा मिनी या फायरफॉक्स जैसे ब्राउज़र का यूज़ मत करिए। सिक्योर एंड सेफ जो ब्राउज़र है वो गूगल क्रोम ब्राउज़र है, चाहे वो पीसी के लिए हो या तो अपने मोबाइल के लिए। Because Chrome browser में आप इजीली और प्राइवेटली अपने सारे सोशल मीडिया अकाउंट, अपने बैंकिंग इन्फॉर्मेशन को सेफली ब्राउज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर आप जैसे आप अपने Facebook के वेबसाइट को आप ओपन करोगे तो आपको जो Facebook का लुक है वो आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर Facebook डॉट कॉम पे आने के बाद आपको जो Facebook की वेबसाइट है उसका भी लुक आपको यहाँ पर चेंज देखने को मिलेगा, because Facebook page के साथ साथ जो Facebook का वेबसाइट है उसमें भी चेंजेस आ गए हैं 2021 में। तो यहाँ पर Facebook की वेबसाइट पे आपको दोनों साइड पे ऑप्शन मिलता है पेज पर मूव होने का, लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों में। तो जैसे आप अपने Facebook पे पेज पर आप टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको Facebook के पेज का जो लुक है वो आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। और ये है एग्जैक्टली Facebook का जो Facebook Page का जो नया अपडेट है वो यही अपडेट है। इसमें आपको कई सारे ऐसे new options, new user interface आपको देखने को मिलेगा। एज you can see जो लुक है वो पूरा का पूरा डिफरेंट दिख रहा है एज़ कंपेयर टू अदर जो ओल्ड क्लासिक पेज है उसके कंपेयर में, as you can see that. इसमें आपको जो ऑप्शंस, जो बटन्स आपको मिलते हैं वो एक तरीके से डिफरेंट एनिमेशंस के साथ में आपको देखने को मिलता है, राइट।
यहाँ पर जो Facebook है, ये जो नया पेज है, इसमें आपको एक नया चीज़ जो सबसे यूज़फुल फीचर लगेगा वो है Facebook का इनसाइट फीचर। इस Facebook के पेज में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जो कि है इनसाइट्स का। यहाँ पर अगर आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में सेकंड लास्ट नंबर पर इनसाइट का, उस इनसाइट्स के ऑप्शन में आपको आप अपने Facebook की सारी एक्टिविटी को ट्रैक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको news feeds, updates, inbox, business app, resources, notifications, publish tools, सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, जो एक तरीके से सारे के सारे मोस्टली न्यू फीचर हैं जो आपको ओल्ड क्लासिक पेज में भी आपको मिलता था, लेकिन वो आपको थोड़ा डिफरेंट रॉन्ग डीप में जाने के बाद आपको ये ऑप्शन मिलता था। लेकिन अभी इस Facebook के इस नए पेज में आपको ये ऑप्शन अपफ्रंटली देखने को मिल रहा है। तो जो सबसे मैंने यूज़फुल फीचर बताया था वो था Facebook Page का इनसाइट वाला फीचर। तो ये है Facebook Page का इनसाइट सेटिंग्स। इसमें आप अपने Facebook Page की हर एक एक्टिविटी को ईजिली ट्रैक कर सकते हैं, यानी कि आपका जो Facebook Page पे जो भी आपने पोस्ट अपलोड किया होगा उस पोस्ट का इंगेजमेंट हर एक सिंगल सिंगल लेंथ के हिसाब से आप यहाँ पे चेक इट आउट कर सकते हैं कि वो पोस्ट कितने फास्टली ग्रो कर रहा है, कितना स्लोली ग्रो कर रहा है, उसका इंगेजमेंट रेट क्या है, कितने व्यूज़ आ रहे हैं डे में, मंथ में, ईयर में उस पोस्ट पर कितने व्यूज़ आ रहे हैं, वो सारा का सारा आप यहाँ पर easily one by one tag कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जैसे जो सेकंड वाला ऑप्शन मिलता है फॉलोअर्स का, उस पोस्ट पर कितने फॉलोअर्स मिले हैं उस पर्सनली सिंगल पोस्ट पर, वो भी आपको यहाँ पर मिल जाता है, जैसे आप फॉलोअर्स के ऑप्शन पर टैप कर सकते हैं। साथ में आपको जो लाइक्स का ऑप्शन मिलता है कि उस पोस्ट पर कितने लोगों ने लाइक किया, डिसलाइक किया, वो लाइक्स के टैब में आपको देखने को मिलता है। इवन रीच का भी एक ऑप्शन मिलता है कि वो पोस्ट का जो रीचिंग रेट है वो क्या है, कितना फास्टली वो रीच कर रहा है, ग्रो कर रहा है, वो आपको डिटेल में यहाँ पर पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। तो ये जो Facebook Page का जो इनसाइट वाला जो ऑप्शन है ये मुझे बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल लगा as compare to other features of Facebook page. उसके अलावा जैसे आप यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलता है इनबॉक्स का। इनबॉक्स के ऑप्शन पर जैसे आप टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको मैसेंजर, इंस्टाग्राम, Facebook, यानी कि आप तीनों के जो मैसेजेस हैं, यानी कि तीनों भी प्लेटफॉर्म पर अगर कोई भी आपको मैसेज करता है, मैसेंजर हो या इंस्टाग्राम या Facebook अकाउंट हो, वो तीनों के साथ प्लेटफॉर्म के जो मैसेजेस है वो सारा का सारा आप यहाँ पर अपने Facebook Page पर ट्रैक यानी कि चेक इट आउट कर सकते हो ईजिली। सारे मैसेजेस आपको यहीं पे आएंगे। लेकिन उससे पहले अपने अब तीनों भी अकाउंट्स को आपको अपने Facebook Page के साथ में लिंक्ड करना होगा, तो ही आपको सारे के सारे जो मैसेजेस हैं वो आपको अपने Facebook Page पर शो हो गए। ये मोस्टली आपको तभी काम आएगा अगर आपका Facebook का पेज आपने कुछ बिजनेस पर्पस के लिए स्टार्ट किया है और आप अपने ब्रांड को, अपने प्रोडक्ट को मैसेंजर के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, इंस्टाग्राम के थ्रू आप प्रमोट कर रहे हैं और फिर उस कंटेंट पर कोई भी मैसेज कर रहा है तो वो तो आपके लिए इतना सारा ये यूज़फुल होगा, तो आप इतना लिंक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने टाइम पास के लिए Facebook Page क्रिएट किया है तो इतना सारा झमेला आपको करने की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। देन इसके बाद यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलता है पेज व्यू का, जिसमें भी आप अपने सारे Facebook Page के जो व्यूज़ है उसको भी आप यहाँ पर इजीली और बेटर तरीके से एनालाइज कर सकते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर जो पेज इनसाइट्स का ऑप्शन है उसमें आपको एक और ऑप्शन मिलता है वीडियो का। ये वीडियो के सेक्शंस में आप अपने Facebook Page की जो एलिजिबिलिटी है वो आप यहाँ पर इजीली चेक इट आउट कर सकते हैं कि आपका जो Facebook का पेज है उसमें मोनेटाइजेशन ऑन करने के लिए कितनी एलिजिबिलिटी अभी और नीडेड है, कितने फॉलोअर्स, कितने कितने फॉलोअर्स, कितने लाइक्स, डिसलाइक, यानी कि यहाँ पर जो मिनट्स हैं वो अभी रिक्वायर्ड है, वो पूरा का पूरा आप यहाँ पर पेज इनसाइट्स के ऑप्शन में आके आप इजीली चेक इट आउट कर सकते हैं। तो अगर आपको अपने Facebook Page की मोनेटाइजेशन एलिजिबिलिटी को चेक करना है ओवरऑली, तो आपको यहाँ पर Facebook Page के इनसाइट्स में आना है और यहाँ पर वीडियो सेक्शंस के ऑप्शन में आके आपको यहाँ पर चेक इट आउट करना है। यहाँ पर आप इजीली अपने Facebook Page की जो मोनेटाइजेशन की जो एलिजिबिलिटी है उसको आप यहाँ पर चेक इट आउट कर सकते हैं। यहाँ पर अपने Facebook Page को मोनेटाइज करने के लिए आपके Facebook Page पर टेन थाउजेंड फॉलोअर्स होने चाहिए और उसके अलावा यहाँ पर लास्ट सिक्सटी डेज़ में यानी कि आपको ऑलमोस्ट सिक्सटी थाउजेंड मिनट का वॉच टाइम चाहिए, वो भी ऑर्गेनिक वॉच टाइम, तो ही आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर। और ये है Facebook Page का मेन सेटिंग। तो ये Facebook Page का मेन सेटिंग है जिसमें आप अपने Facebook Page पर अगर कुछ भी एडिट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर Facebook Page की सेटिंग्स में आके जनरल के ऑप्शन में आके ये सारा का सारा एक्टिविटी आप यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आपको अपने Facebook Page को भी डिलीट करना है तो आपको यहीं पर ही आना है जनरल के ऑप्शन में, और एंड में आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा Facebook Page को डिलीट करने का, बस आपको उस पर टैप करना है, इंस्टेंटली आपका Facebook का पेज डिलीट हो जाएगा। प्रीवियसली यहाँ पर जो Facebook का पेज था वो डिलीट यानी कि होने के लिए ऑलमोस्ट दो वीक का टाइम लेता था।
दो वीक के अंदर अंदर आपका Facebook का पेज डिलीट होता है। लेकिन अभी यहाँ पर इस Facebook के पेज में आपको ऐसा कुछ नहीं है, इंस्टेंटली आपका Facebook का पेज तुरंत के तुरंत डिलीट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे वेट करने की कोई भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। That's is all about. उसके अलावा यहाँ पर भी आपको पेज पेज में और भी सेटिंग्स मिलते हैं, जैसे कि मैसेजिंग का, पेज इन्फो का। अगर आपको अपने Facebook Page के इन्फॉर्मेशन में कुछ भी चेंजेस करना है, अपने Facebook Page का नाम चेंज करना है, टैग चेंज करना है, तो वो पूरा का पूरा आप यहाँ पर थर्ड नंबर पर ऑप्शन मिलता है पेज इन्फो का, वहाँ पर आप कर सकते हैं। फोर्थ नंबर पर टेम्पलेट्स का ऑप्शन मिलता है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, आपको टेम्पलेट्स किस चीज़ में काम आते हैं, तो वो पूरा का पूरा टेम्पलेट्स के रिलेटेड आप यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं। और देन उसके बाद यहाँ पर सारा का सारा ऑप्शन आप यहीं पर जब विजिट करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको पूरा का पूरा ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। That's is all about. तो गाइस ये जो Facebook का पेज है, ये Facebook का जो नया पेज का जो अपडेट है, ये आपको पीसी वर्जन के साथ साथ आपको अपने मोबाइल वर्जन में भी Facebook का ये जो नया पेज है इसका अपडेट आपको देखने को मिलेगा। लेकिन मोबाइल वर्जन में आपको जो Facebook का पेज है उसका लुक इतना यूनिक नहीं लगेगा, लेकिन पीसी वर्जन में आपको जो Facebook का पेज है उसका लुक आपको यूनिक, थोड़ा न्यू लगने देखने मिलेगा, जिससे कि आपको यूज़ करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ज़्यादा ईजिली और कंफर्टेबल आप अपने पीसी में ही इस Facebook के न्यू पेज को आप एक्सेस कर सकते हैं, उसे यूज़ कर सकते हैं। That's is all about. तो गाइस ये था Facebook Page का एक नया अपडेट इन 2021। अगर आपको Facebook Page के रिलेटेड और भी कुछ क्वेरीज है, कुछ भी डाउट है, तो you guys can directly contact me and comment down below.